हापुर जनपत के मेरेट गेट पुलिस चोकी के निकट दशहराप पर्क के दिन दोपहर को इलेक्ट्रोनिक से भरे गोदाम में अचानक फयंकर आग लग जाने से करीब 10 लाक रुपए मुले का सामान जलकर राख हो गया आग लगने का कारण शौर्ट सर्किट बताया जा रहा है आपको बता दे कि यह दुकान हापुर शिवपुरी के प्रविन सूरी की है और जोकी पुराना बाजार में इलेक्ट्रोनिक सामान की दुकान है दिवाली पर पर वाशिंग मशीन, एलेडी, फ्रीज, आदी मांग निकालने की उमीद से प्रविन ने मेरेट गेट पुलिस चौकी के एक गोदाम में इलेक्ट्रोनिक सामान का भंडारन किया हुआ था रविवार की दोपहर को गोदाम की प्रथम मंजिल पर रखे सामान में अच्छानक आग लग गई जिस कारण एक बार तो अफरा तफरी मच गई, बाद में मौके पर लोगों की भीडे कत्र हो गई सुचना पाते ही तीन दमकल के वाहन मौके पर पहुची और बड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया प्रविन न बताया कि आग से करीब 10 लाक रुपे का माल जल गया है